हेलो प्यारे बच्चों। बच्चों, इस वीडियो में हम आपकी Class 7 English जिसका नाम है Honeycomb, उसका फर्स्ट लेसन पढ़ेंगे, पहला पाठ पढ़ेंगे, थ्री क्वेश्चंस, तीन प्रश्न। बच्चों देखो, ये जो आपकी बुक का पहला लेसन है ये बहुत बहुत ही प्यारा सा लेसन है ना। और अभी देखो आप सातवीं क्लास में हो, ये बिल्कुल सही समय है इंग्लिश सीखने का, है ना। तो आप आराम आराम से इनके एक एक शब्द के मीनिंग सीखो, फिर धीरे धीरे इनका अर्थ निकाल के पूरे जो सेंटेंस है उसका अर्थ निकालने की कोशिश करो, है ना। हो सकता है आपको एक दो मीनिंग नहीं आएंगे शुरू शुरू में, कोई बात नहीं, है ना। लेकिन आप जैसे जैसे प्रैक्टिस करोगे, थोड़ा सा अंदाज़ा लगाना सीखो कि इस वाक्य में माना दस मीनिंग है, इसमें से मुझे दो नहीं आ रहे, तो इनका अर्थ क्या हो सकता है इन दो मीनिंग्स का, है ना। तो इस तरह से पूरा वाक्य का हिंदी अनुवाद करना सीखें। फिर एक बार आपको, है ना, और ये देखो धीरे धीरे बनेगी, ये ये जो शब्दकोश है ये धीरे धीरे जो है ना जमा होता है। जैसे बरसात की बूंदें होती हैं ना, रिमझिम रिमझिम बूंदें जो होती हैं, वो पानी सीधा ज़मीन के नीचे चला जाता है। तो वैसे ही आपके ये जो एक एक दो दो मीनिंग्स हैं ये आपको अपने आप याद होते चले जाएंगे, है ना। बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। तो मैं अब आपको आराम आराम से ये पूरा लेसन पढ़ के सुनाऊंगा, इसका हिंदी अनुवाद करूंगा, है ना। फर्स्ट लेसन है थ्री क्वेश्चंस, तीन प्रश्न। तो एक राजा होता है, है ना, वो बहुत ज़्यादा परेशान है, उसके तीन प्रश्न उसके दिमाग में हैं, उसका उत्तर उसे नहीं मिल रहा उन प्रश्नों का, है ना। तो वो उन प्रश्नों के उत्तर जानने के लिए इनाम रखवाता है कि भाई मेरे इन प्रश्नों का जो इनाम देगा, है ना, उनको मतलब उत्तर देगा, उनको मैं क्या दूंगा, अच्छी खासी इनाम दूंगा। लेकिन कभी कोई कुछ बोलता है, कभी कोई कुछ बोलता है, यानी कोई भी उसके प्रश्नों का जो है ना सही जवाब उसे नहीं दे, दे पाता, यानी एक राय नहीं होती, कोई कुछ बोलता है, कोई कुछ बोलता है। फिर अंत में वो एक सन्यासी के पास जाता है। जो सन्यासी कहाँ रहते थे, जंगल में रहते थे, कुटिया बना के रहते थे, हर्मिट सन्यासी, है ना। तो ये बहुत ही प्यारी कहानी है। देखो बेटा, इस इन ये जो आपकी टेक्स्ट बुक हैं, ये किताबें हैं, इनका मतलब सिर्फ आपको नंबर दिलाना नहीं है कि भाई आप नंबर जो है ना क्वेश्चन आंसर लिखना सीख जाओ, है ना, प्रश्नों का जवाब देना सीख जाओ। ये आपको अच्छा इंसान भी बनाना चाहते हैं, है ना। आपके अंदर अच्छे अच्छे जो संस्कार हैं वो डेवलप हों, है ना। तो वो इन पाठ्य पुस्तकों का उद्देश्य होता है, ठीक है ना। तो भाषा की समझ विकसित होती है, प्लस उसके साथ में अच्छे संस्कार हमारे मन में समाते हैं। तो मैं शुरू करता हूँ। The thought came to a certain king. Thought यानी विचार, केम यानी आया, सर्टेन किंग एक राजा के। सर्टेन माने वैसे निश्चित होता है, लेकिन यहाँ पे क्या अर्थ है? एक राजा, कोई राजा, एक राजा के मन में विचार आया दैट की ही वुड नेवर फेल, कि वो कभी असफल नहीं होगा, उसे कभी मात नहीं खानी पड़ेगी। If he knew, अगर वो जान जाए, थ्री थिंग्स, तीन चीज़ों के बारे में, अगर उसे तीन चीज़ों का पता चल जाए तो वो कभी मात नहीं खाएगा, वो कभी फेल नहीं होगा, हारेगा नहीं वो। दीज थ्री थिंग्स वर, ये तीन चीज़ें थी। क्या क्या थी चीज़ें थी वो तीन? पहली, what is the right time to begin something. What is the right time, क्या सही समय है, टू बिगिन यानी शुरू करने का, समथिंग यानी किसी चीज़ को। तो पहला प्रश्न था किसी चीज़ को शुरू करने का सही समय क्या है। फिर सेकंड क्वेश्चन क्या था राजा का? Which people should he listen to. Listen यानी सुनना, विच माने कौन, पीपुल माने लोग। तो राजा आखिर किन लोगों की सुने, अर्थात किन लोगों की बात वो माने। फिर है what is the most important thing for him to do. What माने क्या, मोस्ट इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा आवश्यक चीज़ उस राजा के लिए करने को, यानी उसके, उसे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट उसके करने की चीज़ क्या है। तो तीन प्रश्न थे, किसी काम को करने का सही समय, किन लोगों की वो बात माने, और कौन सा काम उसके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये तीन प्रश्नों के जवाब राजा जानना चाहता था। The king therefore, therefore यानी अतः राजा ने सेंट मैसेंजर्स, राजा ने संदेशवाहक भेजे, दूत भेजे, throughout his kingdom, throughout यानी पूरी की पूरी अपनी राजधानी। तो राजा ने अपनी पूरी की पूरी राजधानी में दूत भेजे, संदेशवाहक भेजे, प्रॉमिसिंग जो वादा कर रहे थे, a large sum of money, कि खूब सारा पैसा मिलेगा, है ना, खूब सारी सोने के सिक्के मिलेंगे, इनाम मिलेगा, to anyone who could answer these three questions. To anyone जिसे, जिसको भी, है ना, और वो कौन होगा वो व्यक्ति जो आंसर देगा, उत्तर देगा these three questions, इन तीन प्रश्नों के, जो ऊपर तीन प्रश्न बताए ना राजा के, उन तीन प्रश्नों का जो कोई भी उत्तर देगा उसको राजा खूब सारा इनाम देगा। जैसे बोलते हैं ना, सुनो सुनो सुनो, है ना, ढोल पीटते जाते हैं, है ना, जैसे टीवी सीरियल में देखा होगा, इस तरह से राजा ने नगाड़ा बजवा के और नगर में ढिंढोरा पिटवा दिया।
Many wise man came to the king, बहुत सारे बुद्धिमान लोग, वाइज मैन यानी बुद्धिमान लोग आए राजा के पास। बट they all answered, लेकिन उन सबने उत्तर दिए his questions differently, राजा के प्रश्नों का अलग-अलग तरीके से उन्होंने उत्तर दिया। In reply to first question, पहले प्रश्न के उत्तर में, रिप्लाई यानी उत्तर में, पहले प्रश्न के उत्तर में, सम सेड, कुछ ने कहा, the king must prepare a time table, कि राजा को एक टाइम टेबल बनाना चाहिए, एंड then follow it, और फिर उसका अनुसरण करना चाहिए। फॉलो का मतलब उसको पालन करना चाहिए, स्ट्रिक्टली, बहुत कड़ाई से पालन करना चाहिए। ओनली this way, केवल इस तरह से ही, they said, उन्होंने कहा, could he do everything at its proper time, वह राजा हर चीज को अपने सही समय पे कर पाएगा अगर वो क्या बना ले, टाइम टेबल बना ले और उसका कड़ाई से पालन करे। अदर्स सेड, अन्य लोगों ने कहा, दैट इट वाज इम्पॉसिबल, अरे भाई असंभव है, टू डिसाइड इन एडवांस, पहले से ही यह निश्चय करना कि the right time for doing something, किसी चीज का सही समय पहले से ही पता करना क्या है, असंभव है। कुछ ने ऐसे बोला। The king should notice all that was going on, अब वो लोग कह रहे हैं कि राजा को ध्यान देना चाहिए हर चीज का जो घटित हो रही है, जो भी घटना घटित हो रही है, जो भी चीज हो रही है, राजा को उसे ध्यान देना चाहिए। और क्या करना चाहिए, अवॉइड फुलिश प्लेजर्स, राजा को दूर रहना चाहिए मूर्खता भरे आनंदों से, है ना। जैसे फालतू चीजें होती हैं, जैसे राजा, आपने देखा होगा पहले राज महाराजा, जो राजा महाराजा है ना, अपने दरबार में गीत संगीत है ना, नाचने वाली नाच रही हैं और इस तरह, मतलब वो बहुत ज़्यादा वो ऐसो आराम है ना, भोग विलास करते थे बहुत ज़्यादा, तो उनसे बचना चाहिए। एंड और ऑलवेज do, हमेशा वो करना चाहिए, what ever seemed necessary, जो आवश्यक दिखे, एट that time, उस समय पर। कुछ ने ऐसा कहा। फिर आगे देखते हैं, येट अदर्स सेड, और कुछ अन्य लोगों ने क्या कहा, that the king needed a council of wise man, कि राजा को जरूरत है वाइज मैन यानी बुद्धिमान लोगों की एक काउंसिल की, सभा की, है ना, यानी बुद्धिमान लोगों की एक सभा की राजा को जरूरत है। हु कुड हेल्प हिम, जो कि उसकी मदद करेंगे, जो राजा की मदद करेंगे, act at the proper time, सही समय पर काम करने में उसकी राजा की क्या करेंगे, मदद करेंगे। तो कुछ लोगों ने ये कहा कि आप बुद्धिमान लोगों की एक सभा रखो अपने अंडर में। दिस वॉज because, ये इसलिए था, one man would find it impossible to decide correctly, कि एक आदमी के लिए ये असंभव है निश्चय करना सही सही तरीके से, सही तरीके से, विदाउट हेल्प फ्रॉम अदर्स, बिना अन्य लोगों की मदद लिए अकेला आदमी नहीं कर सकता। तो इसलिए उन्होंने ऐसा कहा कि भाई आपको काउंसिल ऑफ वाइज मैन रखनी चाहिए।
The right time for every action, है ना, क्योंकि बिना दूसरों की हेल्प लिए हम किसी भी कार्य को करने का सही समय ज्ञात नहीं कर पाएँगे। इसलिए राजा को एक बुद्धिमान लोगों की सभा अपने अंडर में रखनी चाहिए। बट then others, लेकिन तब अन्य लोगों ने, सेड that, उन्होंने कहा, देयर वर सम थिंग्स, कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं। अब ये पहले प्रश्न का ही आंसर दे रहे हैं, लेकिन उन्होंने कहा भाई कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं विच कुड बी अर्जेंट, जो अर्जेंट हो सकती हैं, अत्यावश्यक हो सकती हैं। These things could not wait for the decision of the council. और इतनी जो ये अर्जेंट चीज़ होती हैं, जैसे माना पड़ोसी राजा ने आक्रमण कर दिया तो बहुत अर्जेंसी का काम आ गया कि नहीं आ गया, तो अब सभा बुलाएँगे, कोई कहीं होगा कोई कहीं होगा, तो इतनी देर में तो राजा दूसरी जो सेना होगी वो आक्रमण ही कर देगी। तो लोग कह रहे हैं भाई ऐसा नहीं हो सकता है ना कि कोई अर्जेंट काम आ जाए तो दिक्कत हो जाएगी। These could not wait, these things, इस तरह की जो अर्जेंट वाली चीज़ें हैं ये काउंसिल के डिसीजन का इंतजार नहीं कर सकती, मंत्री उनकी जो बुद्धिमानों की सभा का के निर्णय का इंतजार नहीं कर सकती। अतः in order to decide the right time, सही समय निश्चित करने के लिए, फॉर डूइंग समथिंग, किसी चीज़ को करने का सही समय निश्चित करने के लिए, इट इज़ नेसेसरी, यह आवश्यक है, to look into the future, कि पहले से ही भविष्य के बारे में जानकारी कर ली जाए, है ना, पहले से ही क्या कर लिया जाए, भविष्य के बारे में जानकारी कर ली जाए, है ना। And only magicians could do that, और ऐसा काम सिर्फ जादूगर लोग ही कर सकते हैं जो भविष्यवेत्ता होते हैं, ठीक है ना। द किंग देयरफॉर, अतः राजा को would have to go for magicians, राजा को किन के पास जाना चाहिए, मैजिशियंस के पास जाना चाहिए। कुछ लोगों ने ऐसी सलाह दी कि राजा को अपने अंडर में क्या रखने चाहिए, जादूगर रखने चाहिए <laughs> जो पहले से ही बता बता देंगे उसको, अब ये कल ये होगा, कुछ इतने दिन बाद, इतने दिन बाद ये होगा, तो पहले ही बता दें उसको। तो इसलिए राजा को मैजिशियंस की हेल्प लेनी चाहिए। कुछ लोगों ने ऐसे कहा। इन देयर आंसर्स, उनके जो ये उत्तर थे, in their answers to the second question, हाँ दूसरे प्रश्न के उत्तर में, कौन सा दूसरा प्रश्न कौन सा था कि राजा को किन की सुननी चाहिए, तो उसके जवाब में लोग सम सेड, कुछ ने कहा that people most necessary to the king were his councillors, कि राजा को, राजा के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट उसके सभासद हैं, उसके जो मंत्री हैं, उसके जो राजा के मंत्रीगण होते हैं ना, वो हैं, काउंसलर्स बोलते हैं, सभा सदस्य बोल दो, मंत्रीगण बोल दो, कुछ भी बोल दो आप उनको, है ना, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अतः राजा को उनकी बात माननी चाहिए। अदर्स सेड, दूसरे लोगों ने कहा द प्रीस्ट, कि <laughs> राजा को किसकी बात सुननी चाहिए, पुजारियों की बात सुननी चाहिए, पंडितों की बात सुननी चाहिए, ब्राह्मणों की बात सुननी चाहिए, है ना, ऐसा उन्होंने कहा, जो मन पूजा अर्चना करते हैं उनकी बात सुननी चाहिए। A few others choose chose the doctors, जबकि कुछ ने कहा राजा को डॉक्टर्स की बात माननी चाहिए। <laughs> एंड येट अदर सेड, और अन्य लोगों ने कहा that his soldiers were the most necessary, कि राजा के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन लोग हैं, उसके सिपाही हैं, राजा को इसलिए सिपाहियों की बात माननी चाहिए। जिस तरह से पहले प्रश्न का कोई एक मत उत्तर नहीं मिला राजा को, वैसे ही दूसरे प्रश्न का भी राजा को कोई एक मत उत्तर नहीं मिला। टू द थर्ड क्वेश्चन, तीसरे प्रश्न के लिए सम सेड साइंस। तीसरा प्रश्न क्या था कि राजा को, देखो ये रहा तीसरा प्रश्न, कौन सा इंपॉर्टेंट काम है, सबसे इंपॉर्टेंट काम, what is the most important thing for him to do, कि राजा को जो सबसे इंपॉर्टेंट काम कौन सा है जो करना चाहिए। तो कुछ लोगों ने कही कहा कि राजा को विज्ञान का काम करना चाहिए, विज्ञान के बारे में फैलाना चाहिए, है ना, विज्ञान को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देनी चाहिए। अदर्स चोज फाइटिंग, अन्य लोगों ने कहा कि राजा को फाइटिंग, है ना, लड़ाई। <laughs> And yet others religious worship, और अन्य लोगों ने क्या कहा कि राजा के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, धार्मिक पूजा पाठ है। तो कुछ ने कहा राजा के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट विज्ञान है, कुछ ने कहा लड़ाई है, कुछ ने कहा धार्मिक पूजा पाठ है। तो इसका मतलब तीसरे प्रश्न का भी कोई एक मत, है ना, उत्तर राजा को नहीं मिला। As the answers to his questions, चूंकि जो राजा के प्रश्नों के उत्तर थे वर सो डिफरेंट, वो बिल्कुल अलग-अलग थे, इतने ज़्यादा अलग-अलग थे, the king was not satisfied, राजा संतुष्ट नहीं हुआ, एंड गेव नो रिवार्ड, और उसने कोई इनाम नहीं दी, किसी को भी रिवार्ड नहीं दिया, इनाम नहीं दिया, रिवार्ड यानी इनाम, किसी को भी इनाम नहीं दिया। इंस्टीड, बजाय इसके, ही डिसाइडेड, उसने निश्चय किया, to seek the advice, seek यानी प्राप्त करना, एडवाइस यानी सलाह, of a certain hermit, hermit बोलते हैं ना संन्यासी, कि राजा एक किसी एक संन्यासी के पास जाएगा सलाह लेने के लिए उसे, who was widely known for his wisdom, जो कि अपनी बुद्धिमानी के लिए दूर दूर तक प्रसिद्ध था। वो जो हर्मिट था, संन्यासी जो था, वो अपनी बुद्धिमानी के लिए दूर दूर तक प्रसिद्ध था, यानी लोग उसके बारे में बहुत बातें किया करते थे उसकी बुद्धिमानी के बारे में। तो राजा ने कहा कि लोगों से तो मुझे आंसर नहीं मिले, अतः मैं उस संन्यासी के पास जाऊंगा अपने प्रश्नों का उत्तर ढूंढने के लिए। The hermit lived in a wood, वो जो हर्मिट था, सिपा, वो जो संन्यासी था, वो जंगल में रहता था। वुड का मतलब लकड़ी, लकड़ी नहीं है यहाँ पे, वुड का मतलब क्या, जंगल। विच ही नेवर लेफ्ट, जो कि उसने कभी नहीं छोड़ा, अर्थात वो जंगल छोड़ के कभी कहीं नहीं जाता था। जैसे हम जाते हैं ना, कभी कहीं चले जाते हैं, कभी कहीं चले जाते हैं, शहर चले गए, गांव चले गए, वो बस अपनी कुटिया में ही रहता था। He saw no one but simple people, अब इसका मतलब है वह किन्हीं लोगों से, सिर्फ सिंपल लोग जो होते थे, सरल लोग जो होते थे, उनसे ही मिलता था, है ना, बड़े लोगों से वो नहीं मिलता था।
And so the king put on ordinary clothes, अतः राजा ने साधारण वस्त्र पहने, है ना, यानी वो जो वो जो हर्मिट था, संन्यासी था, उसके पास सिर्फ जो साधारण लोग हैं, सीधे साधे सच्चे गरीब लोग, है ना, वही उसके पास जा सकते थे, है ना। जो धन दौलत है जिनके पास या बहुत ज़्यादा कोई पद प्रतिष्ठा मान सम्मान वाले लोगों से वो दूर ही रहता था, ठीक है ना। तो इसलिए राजा ने क्या किया, साधारण कपड़े पहने, ऑर्डिनरी क्लोथ्स पहने, और before he reached the hermit's hut, और उस संन्यासी की कुटिया पर पहुंचने से पहले, the king left his horse, राजा ने अपना घोड़ा भी छोड़ दिया, विद his bodyguard, अपने बॉडीगार्ड के पास, है ना, अपने बॉडीगार्ड जो थे उनके पास, एंड वेंट ऑन अलोन, और अकेला गया, पैदल गया, क्योंकि अगर घोड़ा से जाता तो वो हर्मिट उससे मिलता ही नहीं, है ना, मना कर देता उसको, मैं नहीं दे सकता आपको कोई सलाह। As the king came near to the near the hermit's hut, जैसे ही राजा उस संन्यासी की झोपड़ी के आगे आया, के पास आया, ही सॉ, उसने देखा, the hermit, कि हर्मिट जो है, संन्यासी जो है, डिगिंग, खोद रहा है, डिग यानी खोदना, the ground, जमीन को, है ना, मिट्टी को खोद रहा है, in front of his hut, अपनी झोपड़ी के आगे जो खेत है, है ना, जो खेत है उसको क्या कर रहा है, खोद रहा है, डिग कर रहा है। ही ग्रीटेड द किंग, उसने राजा का अभिवादन किया, एंड कंटिन्यू डिगिंग, और अपना खोदना जारी रखा। अब उसको पता नहीं है कि राजा है कौन है, है ना, तो उसने अपना, उसने उसका अभिवादन किया और अपना खोदना जारी रखा। The hermit was old and weak, जो संन्यासी था वो वृद्ध था और बहुत कमजोर था। And he worked, and as he worked, और जब वो काम कर रहा था वो संन्यासी, ही ब्रीद्ड हैवीली, ब्रीद यानी सांस लेना, हैवीली यानी भारी भारी, यानी वो हाँफ रहा था, है ना, क्योंकि उसको जमीन को खोद रहा था ना, वो खोदने का मतलब क्या है, उसको तैयार कर रहा था, उसको कुछ बुवाई करने के लिए उसके अंदर, है ना, जैसे हल से चलाते हैं ना, तो अब हल तो उसके पास है नहीं, तो, तो फावड़े से ही क्या कर रहा है, उस मिट्टी को, है ना, खोद रहा है, खोद रहा है, या जैसे हल चला के उसको मिट्टी को लेवल करते हैं, है ना, या जैसे उसकी उपजाऊपन बढ़ाने के लिए वैसा करते वैसा कर रहा था। The king went to the hermit, Raja hermit के पास गया, संन्यासी के पास गया, एंड सेड, और कहा, I have come to you wise hermit, हे बुद्धिमान संन्यासी, मैं आपके पास आया हूं, टू आस्क यू, आपसे पूछने, आंसर थ्री क्वेश्चंस, मेरे तीन प्रश्नों के उत्तर पूछने के लिए मैं आपके पास आया हूं। हाउ कैन आई लर्न, अब राजा बोल रहा है, तीनों प्रश्नों का बता रहा है वो। How can I learn to do the right thing at the right time, कि मैं कैसे पता करूं, मैं कैसे जानूं है ना। टू do right thing, कि सही समय, सही चीज को सही समय पे करना, किसी सही चीज को सही समय पे करना मैं कैसे जानूं। Who are the people I need most, है ना, और मेरे लिए कौन से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लोग हैं, है ना। And what affairs are the most important, है ना। तो देखो पहला प्रश्न तो वो था समय का, किसी काम को करने का सही समय क्या। दूसरा प्रश्न था मैं किन की बात मानूं, और तीसरा प्रश्न था मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या है। तो वही तीनों प्रश्न उसने दोहरा दिए। Who are the people I need most, जिनकी मुझे सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। एंड what affairs, affairs यानी काम, आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट, मेरे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। राजा ने वापस से वो तीन प्रश्न क्या कर दिए, दोहरा दिए। The hermit listen to the king, उस संन्यासी ने राजा की बातें सुनी। लिसन यानी सुनना, देखो दोबारा आया ना listen. But did not speak, लेकिन वो बोला नहीं। ही वेंट ऑन डिगिंग, वो खोदता रहा, उसने खोदना अपना जारी रखा। You are tired said the king, राजा बोला आप थक गए होंगे। Let me take the spade, spade यानी कुदाल, फावड़ा, है ना। तो मुझे आपकी कुदाल दो, मुझे आपका फावड़ा दो। And work in your place, और मुझे अपनी जगह आप काम करने दो, यानी मैं आपकी जगह काम करता हूं। Thanks, धन्यवाद, सेड the hermit, संन्यासी ने कहा। गिविंग the king, देते हुए राजा को, his spade, अपनी कुदाल या अपना फावड़ा देते हुए। Then he sat down on the ground, और तब वो जो संन्यासी था वो किस पे बैठ गया, जमीन पे बैठ गया, है ना। देखो ये चित्र बन रहा है ना, इसने ये संन्यासी है और ये क्या है, वो किंग है जो साधारण भेष धर के आया है, ठीक है। देखो मुकुट वगैरह कुछ नहीं लगा रखा ना इसने। यस। When the king, जब राजा ने हैड डग टू बेड्स, जब दो क्यारियां खोद ली। देखो बेड का मतलब बिस्तर नहीं है यहाँ पे, बेड यानी क्यारी। जब राजा ने दो क्यारियां खोद दी, ही स्टॉप्ड, वह रुक गया, एंड रिपीटेड his questions, और उसने अपने प्रश्न वापस से रिपीट किए, वापस से फिर प्रश्न पूछे उसने। The hermit gave no answer, उस संन्यासी ने उसके प्रश्नों का कोई उत्तर नहीं दिया। बट स्टूड अप, लेकिन खड़ा हो गया। स्ट्रेचिंग आउट his hand, अपना हाथ आगे बढ़ाया। स्ट्रेच आउट का मतलब आगे बढ़ाना, उसने अपना हाथ फैलाया, है ना, फॉर the spade, कुदाल के लिए, कुदाली के लिए या फावड़े के लिए उसने अपना हाथ आगे फैलाया कि लाओ भाई मुझे दे दो अब ये, है ना। एंड सेड, और कहा, now you rest, अब आप रेस्ट करो, एंड let me work, और मुझे काम करने दो। तो उस संन्यासी ने उसके प्रश्नों का उत्तर तो नहीं दिया, बल्कि उसने कहा कि आप आराम करो, अब मैं काम करता हूँ। But the king did not give him the spade लेकिन राजा ने वो फावड़ा उसे नहीं दिया एंड कंटिन्यू टू डिग और अपना खोदना जारी रखा। वन आवर पास्ट एक घंटा बीत गया। Then another फिर दूसरा घंटा बीत गया। The sun went down behind the trees सूर्य पेड़ों के पीछे चला गया, यानी अस्त हो गया। एंड एट लास्ट और अंत में the king stuck राजा ने गाड़ दिया the spade उस फावड़े को इनटू द ग्राउंड ज़मीन में एंड सेड और कहा I came to you wise man हे बुद्धिमान व्यक्ति, मैं आपके पास आया था for an answer to my questions मेरे प्रश्नों के उत्तर जानने के लिए मैं आपके पास आया था। If you can give me no answer tell me so अगर आपको मेरे प्रश्नों के उत्तर नहीं देने हैं तो मुझे बता दो तो मुझे ऐसा बता दो। And I will return home और मैं अपने घर चला जाऊँगा। Here come someone running said the hermit संन्यासी बोला, देखो, कोई दौड़ता हुआ आ रहा है। अब इसका सेकंड पार्ट है ये। The king turn round राजा मुड़ा। राजा ने मुड़ के देखा, है ना? राजा मुड़ा एंड सो और उसने देखा ए बियर्डेड मैन बियर्ड बोलते हैं दाढ़ी को, है ना? तो एक दाढ़ी वाला व्यक्ति रनिंग टूवर्ड्स हिम उसकी ओर दौड़ता हुआ आ रहा था, राजा की ओर दौड़ता हुआ आ रहा था। His hands were pressed against his stomach ना, उसके हाथ, है ना, उसने प्रेस कर रखे थे, दबा रखे थे। अगेंस्ट his stomach अपने पेट को, अर्थात उसने अपने दोनों हाथों से अपने पेट को दबा रखा था, है ना, कस के पेट को पकड़ रखा था, दबा रखा था। फ्रॉम विच जिसमें से कि ब्लड वाज फ्लोइंग जिसमें से कि रक्त बह रहा था, है ना, उसके पेट में से क्या बह रहा था, रक्त बह रहा था, और उसने उस पेट को अपने को दोनों हाथों से बहुत ज़ोर से दबा रखा था। When he reached the king reach यानी पहुँचना, जब वह राजा के पास पहुँचा वो व्यक्ति ही फेंटेड वह बेहोश हो गया, है ना, वो मूर्छित हो गया and fell to the ground और ज़मीन पर गिर गया। The king and the hermit राजा और वो जो संन्यासी था रिमूव्ड द मैंस क्लोथिंग है ना, उन्होंने उस व्यक्ति के कपड़े ढीले किए। रिमूव यानी हटाना होता है, लेकिन यहाँ पे क्या अर्थ है, ढीला करना। उन्होंने उसके कपड़े ढीले किए, है ना, या हटा दिए, क्योंकि उनको उसके घाव की अब क्या करनी है, उनको पट्टी करनी है। एंड फाउंड, और उन्होंने पाया a large wound in his stomach, एक बड़ा घाव उसके पेट में हो रखा था, है ना। उन्होंने पाया, जैसे उन्होंने कपड़े उतार के देखे उसके, है ना, तो उसके पेट में क्या था, एक बहुत बड़ा घाव था। The king washed and covered it with with his handkerchief, राजा ने उसे धोया, साफ पानी से धोया, एंड कवर्ड, और उसे ढक दिया।
उसे बाँध दिया अपने रुमाल के साथ। अब राजा के पास जो भी रुमाल, दुपट्टा कुछ भी हो सकता है, सूती कपड़ा जो भी है साफ वाला, है ना। But the blood would not stop flowing, लेकिन खून रुक नहीं रहा था। The king रीड्रेस्ड, राजा ने बार बार उसकी पट्टी की, है ना, रीड्रेस्ड बार पुनः पट्टी करना, राजा ने बार बार उसकी पट्टी की, ए the wound, उस घाव की बार बार पट्टी की, अनटिल जब तक कि at last the bleeding stopped, जब तक कि वो जो रक्त जो था उस व्यक्ति के पेट में से बहना बंद न हो गया, तब तक वो राजा उसके घाव की क्या करता रहा, पट्टी करता रहा। The man felt better, अब वो व्यक्ति अच्छा महसूस कर रहा था। एंड आस्क्ड फॉर समथिंग, कौन सा व्यक्ति, वही जो घायल व्यक्ति था वो। And he and asked for something to drink, और उसने कुछ पीने के लिए मांगा। The king brought fresh water, राजा उसके लिए ताज़ा पानी लेके आया, स्वच्छ पानी लेके आया। And gave it to him, और उसे दे दिया। बाय this time, इस समय तक the sun had set, सूर्यास्त पूरी तरह हो चुका था। And the air was cool, और हवा में ठंडक हो गई थी। देखो वैसे भी जंगल में तो वैसे ही ठंड बहुत पड़ती है, है ना, तो वहाँ पे क्या हो गई थी, हवा ठंडी हो गई थी। इसलिए the king with the hermit's help, राजा ने उस संन्यासी की मदद से कैरिड, ले गए वो the wounded man, उस घायल व्यक्ति को इनटू the हट, उसे तो चला भी नहीं जा रहा था, है ना, उसे कहाँ ले गए वो, झोंपड़ी के अंदर ले गए। एंड लेड, और लेटा दिया हिम उसे ऑन the bed, और उसे तख्त के ऊपर, तख्त के ऊपर या बिस्तर के ऊपर क्या कर दिया, उसे लिटा दिया। The man closed his eyes, उस व्यक्ति ने अपनी आँखें बंद कर ली। एंड ले क्वाइट, और चुपचाप लेटा रहा। The king Raja tired by his walk, है ना, क्योंकि वो कुछ दूर पैदल चल के भी आया था, है ना, और घोड़े पे भी गया तो भी थकान तो होती ही है, राजमहल से लेके जंगल तक गया था, तो वो किस किस चीज़ से थका हुआ था, चल के गया था उससे थका हुआ था। And the work he had done, और जो काम उसने किया था, जो काम राजा ने फावड़ा चलाया था, कुदाल चलाई थी दिन भर उसको गोड़ने के लिए, है ना, तो उससे वो थक गया था, तो इसलिए वो lay down on the floor, फर्श पे ही वो लेट गया, राजा फर्श पे ही लेट गया। And slept through the night, और पूरी रात उसको बहुत गहरी नींद आई। स्लीप यानी सोना, स्लेप्ट यानी सोया। When he awoke, awoke यानी अवेक, अवेक यानी जागना, अवोक यानी जागा। जब राजा जागा, it was several minutes before he could remember, है ना। अब देख देखो ना, जैसे हम कोई दूसरी जगह जाते हैं, है ना, और जब सो के उठते हैं तो काफ़ी थोड़ा सा टाइम लग जाता है कि हम पता नहीं कहाँ हैं। अपने घर में तो ऐसा नहीं होता, लेकिन जैसे ही हम कहीं दूसरी जगह जाते हैं और वहाँ जब सो के उठते हैं तो हमको थोड़ा सा अजीब सा फील होता है, पता नहीं कहाँ आ गए हम, तो थोड़ा सा, है ना, कुछ समय लगता है हमको, है ना, कि हम कहाँ हैं।
तो it was several minutes before he could remember, यानी कुछ मिनट लगे उसे राजा को याद करने में, वेयर he was, कि वो कहाँ है। फिर बाद में उसको याद आ गई, अच्छा मैं इस तरह से उस संत की झोंपड़ी में हूँ। वेयर he was, कि वो कहाँ है, और who was the strange bearded man, और ये जो विचित्र दाढ़ी वाला व्यक्ति है ये कौन है, लाइंग ऑन the bed, है ना, जो कि बिस्तर पे सोया हुआ है। तो कि मैं कहाँ हूँ और ये जो बिस्तर पे सोया हुआ है ये दाढ़ी वाला व्यक्ति ये कौन है। तो ये चीज़ को रिकॉल, रिकॉल करने में, इस चीज़ को थोड़ा सा, अ, याद करने में उसे थोड़ा सा क्या लगा, वक्त लगा, क्योंकि वो सो के जगह था, है ना, और बहुत थकान भी उसे भयंकर हो गई थी। फॉरगिव मी, मुझे माफ कर दो, सेड the bearded man, वो दाढ़ी वाला व्यक्ति बोला मुझे माफ कर दो। इन ए वीक वॉइस, एक हल्की सी आवाज में, कमजोर आवाज में वो बोला। When he saw, जब उसने देखा, the king was awake, कि राजा जाग गया है, तो वो बोला मुझे माफ कर दो। I do not know you, लेकिन मैं तो आपको जानता ही नहीं हूँ। And have nothing to forgive for you, है ना, और मेरे पास तो तुम्हें माफ करने के लिए कुछ है ही नहीं, सेड the king, राजा ने कहा। अब वो बोलता है you do not know me, तुम मुझे नहीं जानते हो, बट I know you, लेकिन मैं तुम्हें जानता हूँ। I am that enemy of yours, मैं आपका वो वाला शत्रु हूँ, हु शोर, जिसने शपथ खाई थी रिवेंज, बदला लेने की तुमसे ना, because क्योंकि you put my brother to death, क्योंकि तुमने मेरे भाई की हत्या कर दी थी, एंड सीज्ड, मेरे भाई को मार दिया था तुमने लड़ाई के दौरान, और सीज कर ली थी, है ना, हथिया ली थी माई प्रॉपर्टी, मेरा जो राज्य था, अर्थात तुमने युद्ध में मेरे भाई को पराजित कर दिया था और तुमने मेरा राज्य जीत लिया था और अपने राज्य के अंदर मिला लिया था। I know, मैं, I knew, मैं जानता था, you had gone alone to see that hermit, कि तुम, अब ये लोग क्या ऐसे गुप्तचर रखते हैं अपने, तो वो कह रहा है कि मैं जान गया था, मुझे पता था कि तुम उस संन्यासी से मिलने अकेले ही गए हो। And I made up my mind to kill you, और मैंने अपना मन बना लिया था कि आज मेरे लिए अच्छा मौका है आपको मारने का। ऑन your way home, जब आप घर लौटोगे, है ना, वापस लौटोगे हर्मिट से मिलके, संन्यासी से मिलके, तुम अकेले ही हो, ठीक है ना, तो मैं तुमको क्या कर दूंगा, मार दूंगा। बट the day passed, लेकिन पूरा दिन गुजर गया, and you did not return, और तुम नहीं लौटे। So I left my hiding place, अतः मैं अपने छिपने के स्थान से बाहर निकल आया। तो ये छिप, अब छिप के बैठा हुआ था वार करने के लिए, तो ये कह रहा मैं अपने छिपने के स्थान से बाहर निकल आया। And came upon your bodyguard, और तभी आपके बॉडीगार्ड का मेरा आमना सामना हो गया। Who recognised मी, जिसने मुझे पहचान लिया, एंड वुंडेड मी, और मुझे घायल कर दिया।
I escaped from him, मैं जैसे तैसे उससे बच निकला। But I should have died, लेकिन मैं मर गया होता। If you had not dressed my wounds, अगर आपने मेरे इन घावों पर मरहम पट्टी नहीं की होती तो मैं मर गया होता। I wished to kill you, मैंने तो आपको मारने की विश की थी, मैं तो आपको मारना चाह रहा था। And you have saved my life, जबकि आपने मेरा जीवन बचाया है। Now if I live, अगर अब मैं जीवित रहा तो I will serve you, मैं आपकी सेवा करूंगा। As your most faithful servant, आपके सर्वश्रेष्ठ है ना फेथफुल सर्वेंट की तरह, आपके आज्ञाकारी नौकर की तरह मैं आपकी सेवा करूंगा। And will order my sons to do the same, और मैं अपने पुत्रों को भी ऐसा ही करने के लिए आदेश दूंगा। फॉरगिव मी, कृपया मुझे माफ कर दीजिए। The king was very happy, राजा बहुत खुश हुआ। To have made peace with his enemy so easily, कि उसकी अपने दुश्मन के साथ इतनी आसानी से क्या हो गई थी, शांति स्थापित हो गई थी। तो राजा क्या था, खुश था। And to and to have won him over as a friend, और उसने सिर्फ दोस्ती ही नहीं कर ली थी बल्कि उसे एक दोस्त के रूप में उसे जीत भी लिया था। यानी उसने सिर्फ शांति ही स्थापित न कर ली थी उसके साथ, बल्कि उसका हृदय भी जीत लिया था। He not only forgave him, है ना, उसने, राजा ने उसे ना केवल माफ किया बल्कि बट सेड, लेकिन कहा, he would send his servants, कि वो उसके राजा खुद अपने नौकर भेजेगा, एंड his own doctor, और अपने खुद के वैद्य को भेजेगा, डॉक्टर को भेजेगा, टू लुक आफ्टर हिम, उसकी देखभाल करने के लिए, उसकी घाव की देखभाल करने के लिए। एंड ही प्रॉमिस्ड, और राजा ने वादा किया, to give back the man his property, कि वो उस राजा का जो जीता हुआ राज्य है वो भी उसे लौटा देगा। Leaving the wounded man the king went out, है ना, उस घायल व्यक्ति को अंदर छोड़ के, अब वो दोनों में ही बातें हो रही थी तो वो हर्मिट तो वहां था ही नहीं। The king went out of the hut, वो राजा झोपड़ी में से बाहर निकला, कुटिया में से बाहर निकला, and looked round for the hermit, और चारों ओर हर्मिट को देखने लगा। बिफोर गोइंग अवे, जाने से पहले, ही विश्ड, वह चाहता था, वंस मोर, एक बार और, to get answers to his questions, कि एक बार और पूछ लूं, क्या पता मुझे अपने प्रश्नों के उत्तर मिल जाएं। The hermit was on his knees, वो जो सन्यासी था वो अपने घुटनों के बल बैठा हुआ था। कैसे बैठा हुआ था? घुटनों के बल बैठा हुआ था। शोइंग सीड्स, सो यानी बोना, सीड्स यानी बीज, बीज बो रहा था, इन the beds, उन क्यारियों में, that had been डग, जो कि खोदी गई थी, डिग यानी खोदना, डग यानी खोदी गई थी। The day before, एक दिन पहले ही सन्यासी ने और राजा ने मिलके जो एक दिन पहले क्यारियां खोदी गई थी उनमें वो क्या बो रहा था? बीज बो रहा था, और वो घुटनों के बल बैठा हुआ था। The king went up to the hermit, राजा सन्यासी के पास गया, एंड सेड, और बोला, for the last time I beg you to answer my questions wise man, हे बुद्धिमान व्यक्ति, हे सन्यासी महाराज, अंतिम बार मैं आपसे प्रार्थना करता हूं कि आप मेरे प्रश्नों के उत्तर दीजिए।
You have already been answered, said the hermit, still bending down to the ground and looking up at the king as he stood before him. अरे भाई, आपको तो अपने प्रश्नों के उत्तर पहले ही मिल गए हैं। You have already been answered, आपको अपने प्रश्नों के उत्तर तो पहले ही मिल चुके हैं। सेड the hermit, संन्यासी बोला, still bending down to the ground, अभी भी वो जमीन पर ही झुक के बैठा हुआ है, है ना, घुटनों के बल बैठा हुआ है। एंड लुकिंग अप, और वो ऊपर देख रहा है राजा की ओर, क्योंकि राजा उसके कहाँ खड़ा हुआ है, सामने खड़ा हुआ है। अब राजा कह रहा है, how have I been answered, मुझे, मुझे मेरे प्रश्नों के उत्तर कैसे मिल गए? What do you mean, आप कहना क्या चाहते हैं संन्यासी महाराज, मुझे मेरे प्रश्नों के उत्तर कैसे मिल गए? अब वो संन्यासी कह रहा है, डू यू नॉट सी, क्या आप नहीं देख रहे हो? रिप्लाइड द हर्मिट, संन्यासी बोला, क्या आप देख नहीं रहे हो? If you had not pitied my weakness yesterday, अगर कल तुमने, पिटी यानी दया, वीकनेस यानी कमजोरी, अगर तुमने कल मेरी कमजोरी के ऊपर दया नहीं दिखाई होती, and had not dug these beds for me, और इन क्यारियों को मेरे लिए नहीं खोदा होता, you would have gone away, तो तुम वापस लौट गए होते। Then that man would have attacked you, तो इस व्यक्ति ने तुम्हारे ऊपर हमला कर दिया होता। And you would have wished you had stayed with me, है ना। Then the, then that man would have attacked you and you would have wished you had stayed with me, है ना। तो अगर तुम चले जाते तो ये व्यक्ति तुमको क्या कर देता, ये तुम्हारे ऊपर अटैक कर देता और तुम्हारी, तुमको मार देता। लेकिन तुमने इसके उल्टे विश की, है ना, और तुम मेरे साथ ही रुके, ठीक है ना। सो, अतः द मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइम, तो ये कहने का अर्थ ये है कि तुम जो है ना मेरे ऊपर दया दिखा के और तुम यहाँ पर रुक गए, तुम मेरा काम करने लगे। अगर तुम ऐसा नहीं करते, तुम चले जाते, तो ये तुमको क्या कर देता, मार देता, है ना। लेकिन तुमने मेरी इस, मेरी कमजोरी के ऊपर दया खाई और तुम मेरे पास ही रुक गए। अतः so the most important time was when, अतः सबसे इंपॉर्टेंट समय वह था जब तुम वर डिगिंग द बेड्स, क्या खोद रहे थे, क्यारियां खोद रहे थे, वो सबसे इंपॉर्टेंट टाइम था। And I was the most important man. देखो पहले प्रश्न का उत्तर दे दिया है ना कि सबसे इंपॉर्टेंट टाइम कौन सा था, जब तुम मेरी हेल्प कर रहे थे, और सबसे इंपॉर्टेंट व्यक्ति कौन था, मैं था।
And to do me good was your most important business, और मेरा हल, मेरा भला करना, मेरी हेल्प करना आपका सबसे इंपॉर्टेंट काम था। आफ्टर बाद, उसके बाद, है ना, आप देखो एक घटना में ही तीनों इनके उत्तर दे दिए हर्मिट ने, है ना। फिर उसके बाद फिर बता रहे हैं हर्मिट, उसके बाद when the man ran to us, उसके बाद जब वो व्यक्ति हमारे पास दौड़ा दौड़ा आया, the most important time was when, सबसे इंपॉर्टेंट समय वह था जब तुम वर केयरिंग फॉर हिम, उसकी क्या कर रहे थे तुम, सेवा शुश्रूषा कर रहे थे, उसकी पट्टियाँ कर रहे थे, उसके घाव को पे मरहम पट्टी लगा रहे थे। Because if you had not dressed his wounds, अगर तुमने उसके उन घावों पर पट्टी नहीं की होती, मरहम पट्टी नहीं की होती, ही वुड हैव डाइड, तो वो मर गया होता। Without having made peace with you, बिना आपसे शांति स्थापित किए, है ना। So he was the most important man, अतः वह सबसे इंपॉर्टेंट व्यक्ति था। And what you did for him, और जो तुमने उसके लिए किया, was your most important business, वही तुम्हारा सबसे इंपॉर्टेंट काम था। तो दूसरी घटना में भी तीनों प्रश्नों के उत्तर उसे मिल गए, संन्यासी ने दे दिए। फिर रिमेंबर then, तब याद रखो, there is only one time, तो वो कह रहे हैं कि सिर्फ याद रखो, सिर्फ एक समय है, दैट इज इंपॉर्टेंट, है ना, and that time is now, है ना। और राजा वो संन्यासी कह रहे हैं देखो सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई समय है तो वो है वर्तमान, प्रेजेंट जिसको बोलते हैं, है ना। क्योंकि देखो जो भूतकाल है वो बीत गया, उस पर आपका कोई वश नहीं है, और जो भविष्य है वो आने वाला है, उस पर भी आपका कोई वश नहीं है। अगर आपके कुछ वश में है तो वो वर्तमान है। It is the most important time because ये सबसे इंपॉर्टेंट टाइम है, जो वर्तमान है वही सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि it is the only time, यह ही केवल वह समय है, we have any power to act, कि हमारे पास कुछ काम करने की शक्ति है, है ना। क्योंकि जो भूतकाल है वो तो चला गया, बीत गया, अब तो कुछ नहीं हो सकता उसका, और जो भविष्य है वो अभी आया नहीं है। तो हमारे पास काम करने के लिए, कुछ सकारात्मक करने के लिए क्या है, मात्र वर्तमान है। फिर the most necessary person is the person you are with at a particular moment, और सबसे इंपॉर्टेंट जो आदमी है वो आपके लिए वो है जिस समय आप जिसके साथ बर्ताव कर रहे हो, जिसके साथ अभी हो आप, अर्थात वर्तमान में जो भी काम कर रहे हो और जो भी व्यक्ति आपके साथ है या जिस भी व्यक्ति के लिए आप कर रहे हो, है ना। जैसे अब माना आप टीचर हो तो बच्चों को पढ़ा रहे हो आप, तो अभी आपके साथ कौन है बताओ, बच्चे हैं, है ना, तो वो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है।
And no one knows, for no one knows what will happen in the future, है ना। देखो क्या कहा उन्होंने, the most necessary person is the person you are with at a particular moment, है ना। सबसे इंपॉर्टेंट पर्सन वह है, व्यक्ति वह है जिसके साथ आप किसी क्षण पे हो। फॉर नो वन नोज, क्योंकि कोई नहीं जानता, what will happen in the future, कि भविष्य में क्या होगा, and whether we will meet anyone else, कि हम किसी को मिल पाएँगे या नहीं, क्योंकि भविष्य क्या होता है, अनिश्चित होता है। और the most important business is to do that person good, और सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या है कि जो व्यक्ति उस वर्तमान समय में आपके पास है, आपके संपर्क में है, जिसके साथ अभी आप हो, वो उस व्यक्ति का भला करना, उसके लिए अच्छा चाहना, कैसे उसका अच्छा हो, है ना, वो जो बिजनेस है, वो जो काम है, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। Because, क्योंकि we were sent into this world for that purpose, that purpose alone, क्योंकि इस संसार में हमें इसी काम के लिए, पर्पज यानी उद्देश्य, केवल इसी अकेले उद्देश्य के लिए हमें भेजा गया है। तो देखो हर्मिट ने तीन तीन घटनाओं के माध्यम से उसे राजा को उत्तर दे दिए। क्या कहा? पहला प्रश्न क्या था कि सबसे इंपॉर्टेंट टाइम क्या है? तो हर्मिट ने क्या कहा कि जो वर्तमान है वही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना, क्योंकि जो भूतकाल है, जो बीत गया, अतीत जो है, उस पर आपका कोई वश नहीं है, है ना, और जो भविष्य है वो आने वाला है, उस पर भी अभी आपका कोई वश नहीं है, है ना। तो आपके पास अगर कोई शक्ति है कुछ करने की, तो वो समय से सिर्फ क्या है, वर्तमान है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट व्यक्ति कौन है? जो वर्तमान में, जिस समय जो वर्तमान का जो इंपॉर्टेंट टाइम है, है ना, जो भी काम आप कर रहे हो, जो इन हैंड अभी आपके हाथ में है जो काम है, ठीक है ना, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। जिस व्यक्ति के साथ आप डील कर रहे हो वो व्यक्ति आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, और उसके, उसका भला कैसे हो, है ना, उस व्यक्ति का जिसके साथ अभी आप वर्तमान काल में हो, उसका गुण कैसे हो, उसका भला कैसे हो, वो अच्छा कैसे, उसके साथ क्या आप अच्छा कर सकते हो, वही आपका सबसे इंपॉर्टेंट बिजनेस है, है ना। तो ये आपका, और देखो ये लियो टॉल्स्टॉय, ये बेटा बहुत मतलब बड़े विद्वान हुए हैं ना रसिया के, हाँ। तो बहुत ही प्यारी कहानी है। तीन प्रश्नों के उन राजा ने राजा को उत्तर अपने आप उस घटना के द्वारा मिल गए। मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। ठीक है बच्चों, गॉड ब्लेस you all.